नमस्कार, Sharmila's kitchen and lifestyle में आपका स्वागत है। आज मैं आपको अपने किचन का टूर कराऊंगी, तो चलिए चलते हैं। ये देखिए किचन की मेरी एंट्रेंस है और इसमें मैंने कोई दरवाज़ा नहीं लगा रखा है और ये यहाँ पे विंडो है, किचन विंडो। तो चलिए चलते हैं kitchen tour पे। तो देखिए ये है मेरा किचन स्लैब और साइड में मैंने, ये मेरा करीब किचन बने हुए 14 साल हो चुके हैं। जब ये किचन बन रहा था तो कुछ मैंने उस समय 14 साल पहले के हिसाब से ये देखिए ग्रेनाइट के ही ऐसे 3 शेल्फ ऐसे बनवा लिए थे। तो देखिए इसमें मैं क्या क्या रखती हूँ, क्योंकि बार बार मुझे अलमारी कबर्ड ना खोलना पड़े। तो ये है, इसमें तेल है और ये एक छोटी शीशी में इसमें देखिए इसमें तेल रखती हूँ। ये मसालेदानी है और ये एक इसमें नाइफ्स और सिज़र, चाकू और कैंची वगैरह रखती हूँ। ये एक हींग की डब्बी रखी हुई है। बाकी देखिए ज़रूरी सामान है, ये घी है और ये पूरा चाय का सामान है, मतलब इसमें चीनी है, चाय पत्ती है, इसमें तुलसी पत्ता है और ये अदरक कूटने का है और ये है चाय मसाला। तो जो बेसिक ज़रूरी सामान है वो मैं इसमें रखती हूँ। और देखिए ये है गैस स्टोव। अभी मेरा खाना बन रहा है, मतलब अभी जस्ट बनाया है। ये शाम को पकोड़े वगैरह तले थे, थोड़ा बेसन देखिए इधर लगा हुआ है। ये रात के खाने की तैयारी। और ये देखिए ये मेरी खिड़की सामने है, आपको मैं दिखाती हूँ। ये देखिए ये दो ग्रेनाइट के शेल्फ जहाँ मैं ज़रूरी सामान रखती हूँ ताकि बार बार अलमारी ना खोलना पड़े। और ये गैस स्टोव और ये सामने खिड़की और ये ऊपर चिमनी। खिड़की मैंने सामने इसलिए लगवाई है ताकि हवा आते रहे। और इसके नीचे देखिए ये शेल्फ्स हैं, मैं इसमें भी बताऊंगी क्या क्या रखा है। डस्टबिन वगैरह वो सब रखा हुआ है। और इसमें गैस सिलेंडर और इसमें देखिए, और सेकंड वाले में मैंने पतीले वगैरह रखे हुए हैं। और ये थर्ड में देखिए इस तरह से कढ़ाइयाँ रखी हुई हैं। इसी के ही इस प्लेटफॉर्म के ही कंटिन्यूटी में ये है सिंक और यहाँ ऊपर आरओ सिस्टम। और ये देखिए ये है पूरा मेरा स्टोरेज। तो इसका ये देखिए मैं आपको इसको बंद करके दिखाती हूँ। ये जो दो कबर्ड्स हैं मतलब देखिए ये वाली कबर्ड और ये वाली कबर्ड, ये वॉल से लगी हुई कबर्ड है जिसमें अंदर मैंने स्टोन्स लगाए हैं। दिखाती हूँ आपको, ये देखिए ये स्टोन्स हैं। तो 3 शेल्फ इसमें और 3 इसके बगल में ऐसे ये बन गए हैं। और नीचे तो ये मेरा जो पहले जो स्टोर होता था समझ लीजिए वो है। मैं दिखाती हूँ, देखिए इसमें पूरा ऊपर एक्स्ट्रा स्टील के बर्तन,
और ये देखिए सारा सामान स्टोर किया हुआ है। और इसके नीचे दिखाती हूँ।
और ये देखिए नीचे अनाज वगैरह स्टोर किया हुआ है। अब मैं बाजू वाली कबर्ड भी दिखाती हूँ। ये देखिए इसमें मैं आपको बताती हूँ कैसे कैसे मैंने रखा है। ये जो दोनों बास्केट हैं इसमें मैं एक्स्ट्रा राशन जो मतलब जार्स में फिल करने के बाद जो बचता है वो राशन रख देती हूँ। और ये मसाले हैं, और ये देखिए ये मेरा ट्राइपॉड और ये मिसलेनियस सामान। इसके अलावा जो राशन का सामान जो कम यूज़ होता है वो मैंने पीछे रखा है। और इसके ऊपर वाले शेल्फ में ये किचन के कुछ गैजेट्स हैं। देखिए ये वेइंग मशीन है, ये है कुछ एक्स्ट्रा स्टील की कढ़ाई, और ये देखिए बैंगन वगैरह जो सेकने के लिए रखते हैं, टोस्टर, ये चॉपर, ये चर्नर और ये स्टील की कढ़ाई, और ये पीछे कुछ बॉटल्स, जार्स, और ऊपर ये देखिए एक्स्ट्रा मिक्सी, बड़े वाले कुकर, स्टील का एक बड़ा वाला मटका, ये सब रखा हुआ है। और ये देखिए नीचे ये एक्स्ट्रा कुछ कांसे के बर्तन हैं, ये जो बांस वाली टोकरी होती है वो है, और ये खाली बर्नियां हैं और एक्स्ट्रा स्टोरेज का सामान है। पीछे देखिए सूपा है। तो मेरा जो किचन है मतलब मॉडर्न और जो traditional indian kitchen है उसका आप कह सकते हैं मिला जुला रूप है, क्योंकि जो परंपरागत जो किचन का जो सामान होता है उसकी भी अपनी जगह होती है।
तो इसके बाद देखिए यहाँ पे एक आलू प्याज की बास्केट है और साथ में आटे का टिन है। और ये है यहाँ एक और पीछे देखिए किचन काउंटर है। तो इस किचन काउंटर में देखिए एक तो ये मिक्सर जार है, मैं बहुत ज़्यादा नहीं रखती सामान। एक ये मेरी बर्नी इसलिए मैं नीचे नहीं रखती हूँ क्योंकि इस बर्नी से अक्सर अचार निकाला जाता है, तो अगर मेरे बजाय कोई और दूसरा हस्बैंड या बच्चे निकालते हैं तो उन्हें आसानी होती है। और ये देखिए केटल है, और ये है OTG। और यहाँ साइड में दो पानी की बोतलें रखी हुई हैं। और ये देखिए इसके नीचे ये थैले एक के अंदर एक करके रखे हुए हैं और जो मिसलेनियस कुछ सामान है उसको थैलों में भर के इकट्ठा रखा हुआ है। और ये जो बीच वाला है प्लेटफॉर्म, उसके सबसे ऊपर तो स्टील के डब्बे रखे हैं और उसके बाद ये कुछ प्लास्टिक के डब्बे हैं। वैसे आजकल मैं प्लास्टिक ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ, लेकिन कभी कुछ ऐसे सूखा सामान, नाश्ता वगैरह रखने के लिए या फिर किसी को कुछ देना होता है तो उसके लिए रखे हुए हैं। और ये देखिए ये कुछ मिसलेनियस चीज़ें हैं। और माइक्रोवेव के नीचे वाले प्लेटफॉर्म पे ये देखिए कुकर, ट्रे, छन्नी, ये इस तरह का सामान रखा हुआ है।
ये देखिए इस काउंटर के ऊपर ये जो शेल्फ्स हैं, इसमें जो रोज़मर्रा की क्रॉकरी लगती है वो है, बाउल वगैरह, जो कप वगैरह और ये मिक्सी के कंटेनर्स।
तो आपको कैसा लगा मेरा ये बिल्कुल ऑनेस्टली जो मैंने मतलब बिल्कुल अंदर सारे शेल्फ वगैरह भी दिखाए हैं कैसे मैं रखती हूँ किचन का टूर। तो आपको अगर मेरा ये kitchen tour पसंद आया हो तो प्लीज़ अपनी ओपिनियन कमेंट बॉक्स पर लिखकर ज़रूर भेजिएगा। Thank you, thanks for watching.